नमस्कार दोस्तों, Vidya Vision Institute में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त हिमांशु और इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे class tenth exercise 6.3 question number 14। तो चलिए शुरू करते हैं। और क्वेश्चन नंबर 14 है, side A B and A C and maiden A D of triangle A B C are respectively proportional to sides PQ and PR and maiden PM of another triangle PQR. Show that triangle ABC is similar to triangle PQR. दोस्तों बहुत ही इजी क्वेश्चन है अगर आप इसको ढंग से समझें। थोड़ा सा इसका सोल्यूशन लंबा है, लेकिन अगर आप स्टेप बाय स्टेप ध्यान से इस वीडियो को देखेंगे तो ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में गलत नहीं होगा। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब देखिए, सबसे पहले तो यहां पर दो Triangles दिए गए हैं, दो Triangles की बात हो रही है, ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल पी क्यू आर। तो यहां पर ये एक ट्रायंगल ड्रॉ कर लेते हैं, यह ट्रायंगल ए बी सी। अब इस ट्रायंगल में एक मेडन है ए डी, तो यहां पर एक डी पॉइंट से हम एक मेडन ड्रॉ कर लेते हैं। और अगर ये मेडन है that means ये जो पॉइंट है डी, ये इस साइड बी सी को दो इक्वल पार्ट्स में कट कर रही है। चलिए सिमिलरली हम triangle P Q R draw कर लेते हैं, जिसमें एक मेडन है एम, जो क्यू आर को इक्वल पार्ट्स में कट कर रही है। यहां तक समझ में आ गया, यहां तक कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है। अब देखिए क्वेश्चन में दिया गया है that A B upon P Q, ये देखिए A B upon P Q is equal to A C upon P R, यहां पर फिगर में भी देखिए is equal to A D upon P M, ये हमको दिया गया है और हमको ये प्रूव करना है that triangle A B C is similar to triangle P Q R. अब यहां पर बी सी और क्यू आर में आपस में क्या रेशियो है ये हमको नहीं दिया गया, तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब देखिए इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन करेंगे। अब यहां पर साइड ए डी को एक्सटेंड करेंगे पॉइंट ई तक। यहां पर देखिए ये है साइड ए डी, इसको हम पॉइंट ई तक एक्सटेंड करेंगे such that A D is equal to D E. तो ये देखिए ये हमने इस साइड को एक्सटेंड किया, that is A D is equal to D E, ये दोनों साइड्स आपस में बराबर हो गई। अब हम बी ई और ई सी, ये देखिए बी ई और ई सी, इनको आपस में मिला देते हैं। ठीक है, चलिए सिमिलरली हम ट्रायंगल पी क्यू आर में भी करेंगे। ये जो साइड है पी एम, इसको हम एक्सटेंड करेंगे पॉइंट एल तक, such that P M is equal to M L. यहां पर देखिए ये हमने इसको एक्सटेंड किया, P M is equal to M L. अब हम क्यू एल और आर एल को आपस में ज्वाइन कर देंगे। ये देखिए हमने क्यू एल को आपस में ज्वाइन कर दिया और आर एल को भी आपस में ज्वाइन कर लिया। यहां पर देखिए, यहां पर हमारे पास दो क्वाड्रिलेटरल बन गए, एक क्वाड्रिलेटरल ए बी ई सी और एक क्वाड्रिलेटरल पी क्यू एल आर, दो क्वाड्रिलेटरल बन गए। अब इस क्वाड्रिलेटरल को देखिए, क्वाड्रिलेटरल ए बी ई सी को देखिए, ये जो क्वाड्रिलेटरल है इसमें ए ई और बी सी इसकी डायगोनल्स हैं और ये दोनों डायगोनल्स जो हैं वो पॉइंट डी पर एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रही हैं। यहां पे आप देख सकते हैं ये दोनों डायगोनल्स पॉइंट डी पर, ध्यान से देखिए इस फिगर को, ये दोनों डायगोनल्स पॉइंट डी पर एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रही हैं। Now in quadrilateral A B E C, that means this quadrilateral, diagonals are bisecting each other at point D. Therefore, A B E C is a parallelogram. जैसा कि हमने क्लास नाइन्थ में पढ़ा था कि पैरेललोग्राम्स की जो डायगोनल्स होती हैं वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करती हैं। तो ये जो क्वाड्रिलेटरल है ए बी ई सी, ये एक पैरेललोग्राम होगा और अगर ये पैरेललोग्राम होगा तो इसकी अपोजिट साइड्स आपस में बराबर होंगी। ठीक है, चलिए that means A B is equal to E C. यहां पर देखिए ए बी ई सी के बराबर होगा और ए सी बी ई के बराबर होगा। यहां पर देखिए ए सी जो साइड है वो बी ई साइड के बराबर होगी। एक बार फिर से ए बी ई सी के बराबर होगा और ए सी जो है वो बी ई के बराबर होगा और ये दोनों अपोजिट साइड्स आपस में पैरेलल भी होंगी। ठीक है, यहां तक समझ में आ गया, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है। चलिए अब हम सिमिलरली हम प्रूव कर सकते हैं कि पी क्यू एल आर जो है, दैट मीन्स दिस क्वाड्रिलेटरल, ये क्वाड्रिलेटरल भी एक पैरेललोग्राम होगा और अगर ये पैरेललोग्राम होगा तो Q L is equal to P R, इसकी भी अपोजिट साइड्स आपस में बराबर होंगी। यहां पर देखिए Q L is equal to P R and P Q is equal to R L.
ठीक है, चलिए, और इसकी अपोजिट साइड्स आपस में पैरेलल भी होंगी। अब देखिए हमारे पास ये एक इक्वेशन दी गई है और बाय कंस्ट्रक्शन हमने ये प्रूव कर लिया। अब हम इसको सॉल्व कैसे करेंगे, ध्यान दीजिएगा। अब हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को यूज करेंगे। तो सबसे पहले इस इक्वेशन को फिर से एक बार लिख लेते हैं। Again it is given that A B upon P Q is equal to A C upon P R is equal to A D upon P M. हमने कुछ नहीं किया, इसी इक्वेशन को दोबारा लिख लिया। अब यहां पर ध्यान दीजिए, यहां पर ए सी की वैल्यू क्या है, ए सी की वैल्यू है बी ई और पी आर की वैल्यू क्या है, पी आर की वैल्यू है क्यू एल। ठीक है, तो यहां पर हम ए सी की जगह पे बी ई लिख सकते हैं और पी आर की जगह पे क्यू एल लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए, तो यहां पर ये हो जाएगा A B upon P Q वैसे उतार लीजिए, ए सी की जगह पे हमने लिख लिया बी ई और पी आर की जगह पे क्यू एल, और यहां पर A D upon P M है। तो हम क्या करेंगे, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा two A D upon two P M. अब यहां पर देखिए two into A D is equal to A E, A D का टू टाइम्स जो है ये पूरी साइड हो जाएगी ए ई, और पी एम का टू टाइम्स हो जाएगी पूरी साइड पी एल। तो यहां पर टू इंटू ए डी की जगह पे हम लिख सकते हैं ए ई और टू इंटू पी एम की जगह पे लिख सकते हैं पी एल। दोस्तों ध्यान से समझिएगा, ध्यान से नहीं समझेंगे तो ये क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे हमने टू इंटू ए डी की जगह पे कर लिया ए ई और टू इंटू पी एम की जगह पे कर लिया पी एल। ठीक है, तो दोस्तों यहां तक हम पहुंच गए और हमने ये प्रूव कर लिया। और ये हमने प्रूव क्यों किया, अब देखिए हमारे पास मिला क्या, हमको मिला A B upon P Q is equal to B E upon Q L is equal to A E upon P L. ये हमने प्रूव कर लिया। तो इस तरीके से आप देखिए ट्रायंगल ए बी ई और ट्रायंगल पी क्यू एल को देखिए। दोस्तों इन दोनों triangles को देखिए, इन दोनों triangles की तीनों साइड्स आपस में प्रोपोर्शनल है। यहां पर देखिए तीनों साइड्स आपस में प्रोपोर्शनल है, तो ये दोनों triangles आपस में सिमिलर होंगे बाय triple S similarity criterion. और अगर ये दोनों triangles आपस में सिमिलर होंगे तो इनके करस्पॉन्डिंग एंगल्स भी बराबर होंगे। Therefore this angle is equal to this angle, और बाकी एंगल्स की हम बात नहीं करेंगे। Therefore angle B A E, that means this angle, angle B A E is equal to angle Q P L, angle Q P L, that means this angle. ये दोनों एंगल्स आपस में बराबर होंगे, इसको हम इक्वेशन वन मान लेते हैं। सिमिलरली हम ये प्रूव कर सकते हैं कि ट्रायंगल ए ई सी ये सिमिलर होगा ट्रायंगल पी एल आर के। यहां पे देखिए ये जो इसके अपोजिट ट्रायंगल है, ये देखिए ट्रायंगल ए ई सी ये सिमिलर होगा ट्रायंगल पी एल आर के। ये दोनों triangles भी आपस में सिमिलर होंगे और ये दोनों triangles आपस में सिमिलर होंगे तो ये एंगल और ये एंगल आपस में बराबर होंगे। Therefore angle E A C, that means यहां पे देखिए angle E A C, that means this angle is equal to angle L P R, that means this angle. यहां पर देखिए एंगल एल पी आर, ठीक है, यहां तक हम पहुंच गए। अब देखिए ये हो जाएगी इक्वेशन टू। अब हम क्या करेंगे, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को आपस में ऐड कर देंगे। तो यहां पे हो जाएगा angle B A E plus angle E A C is equal to angle Q P L plus angle L P R. ठीक है, अब यहां पर देखिए बी ए ई और ई ए सी इन दोनों एंगल्स को ऐड करेंगे तो ये पूरा एंगल बन जाएगा। उसी तरीके से इन दोनों एंगल्स को ऐड करेंगे तो ये पूरा एंगल बन जाएगा। देयरफॉर ये हो जाएगा एंगल बी ए सी, ये पूरा एंगल होगा B A C is equal to angle Q P R. ठीक है, यहां तक हम पहुंच गए। ठीक, ये हो जाएगी इक्वेशन थ्री। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए हमने ये प्रूव कर लिया कि ये एंगल और ये एंगल, ये दोनों एंगल्स आपस में बराबर है। अब ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल पी क्यू आर में देखिए, इन दोनों triangles में A B upon P Q is equal to A C upon P R, ये तो हमको दिया गया है, और इनके बीच का जो एंगल है वो भी आपस में बराबर है। ठीक है, बाय इक्वेशन थ्री। तो अब चूंकि यहां पर इन दोनों triangles में एक एंगल आपस में बराबर है और उस एंगल की जो इंक्लूडिंग साइड्स हैं वो प्रोपोर्शनल है, तो ये दोनों triangles आपस में सिमिलर होंगे by side angle side similarity criterion. और दोस्तों यही हमको प्रूव करना था।